हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं दिलीप और दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जयप्रकाश विश्वविद्यालय ने टीडीसी पार्ट टू यानी सत्र 2017 और 20 का ऑनलाइन examination form fill up करने का डेट को जारी कर दिया है। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप कब से कब तक ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करेंगे और किस किस डॉक्यूमेंट्स के साथ आप अपने कॉलेज में जमा करेंगे, साथ साथ आपका examination फ़ी कितना लगेगा और किस वेबसाइट से जाकर आप online examination form fill up करेंगे, पूरी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड वाले सब्सक्राइब बटन दबा के सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है मेरे पास एक जयप्रकाश विश्वविद्यालय परीक्षा विभाग के तरफ से यहाँ पे एक नोटिफिकेशन। इस पीडीएफ नोटिफिकेशन को मैंने अपने टेलीग्राम लिंक में शेयर किया हुआ है। अगर आपको ये नोटिफिकेशन चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करके इस पीडीएफ को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अदरवाइज वीडियो को आप पॉज करके भी इस नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आपको देख सकते हैं परीक्षा विभाग के तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यहाँ पे विषय शो कर रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं स्नातक द्वितीय खंड सत्रह बीस परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के परीक्षा प्रपत्र एवं शुल्क विश्वविद्यालय में स्वीकार करने के संबंध में इन्होंने बताया हुआ है कि दोस्तों यहाँ पे जो शुल्क जमा करने की तिथि है तीन फरवरी से लेकर बारह फरवरी 2020 तक आप शुल्क जमा करेंगे परीक्षा फीस। और यहाँ पे परीक्षा फीस बताया गया है प्रतिष्ठा हेतु निर्धारित शुल्क, यानी जो ऑनर्स सब्जेक्ट है उसके लिए चार सौ बीस रुपये जमा करना होगा और जो सामान्य यानी जो जनरल का जो फी है वो है तीन सौ पंचानवे रुपये। और यहाँ पे बताया गया है कि विश्वविद्यालय द्वारा परीक्षा प्रपत्रों को समेकित सूची एवं सीडी के साथ विश्वविद्यालय परीक्षा विभाग में जमा करने की अंतिम तिथि चौदह फरवरी को बताया गया है। तो ये कॉलेज वालों के लिए तिथि है। तो चलिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं इसके बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने दिखाया महत्वपूर्ण निर्देश, आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे वीडियो को पॉज करके भी आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे बताया है परीक्षा प्रपत्र के साथ स्नातक प्रथम खंड उत्तीर्ण या प्रमोटेड परीक्षा के अंक प्रवेश पत्र, उसके बाद से विश्वविद्यालय पंजीयन प्रमाण पत्र आदि कागजात की छाया प्रति प्राचार्य द्वारा अभिप्रमाणित संलग्न करना अति आवश्यक है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में आपको क्या क्या लगेगा। तो जो लोग अगर पार्ट वन में प्रमोटेड हैं या उत्तीर्ण है वो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उनको क्या करना होगा कि उसका मार्कशीट आपको तथा प्रवेश पत्र तथा पंजीयन के साथ आपको संलग्न करके वेरिफिकेशन करा के ऑनलाइन आवेदन करके आपको जमा करना है। तो ये डॉक्यूमेंटेशन आपको क्लियर होगा। उसके बाद से यहाँ पे बताया गया कि प्रथम खंड में प्रमोटेड छात्र प्रतिष्ठा एवं अनुपूरक विषय के अंगभूति एवं संबंध विद्यालयों के स्वीकृत सीट पर पंजीकृत छात्रों सामान्य एवं व्यावसायिक विषय के अंगभूति एवं संबद्ध विश्वविद्यालयों के पंजीकृत छात्रों के परीक्षा प्रपत्र भरे जाने हैं। परीक्षा प्रपत्र में किसी भी समय किसी प्रकार की त्रुटि पाए जाने पर परीक्षा प्रपत्र रद्द किए जाएंगे। अब यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि छात्र परीक्षा प्रपत्र को वेबसाइट यानी J P U result dot in की ऑनलाइन भरकर उसकी प्रिंट कॉपी के साथ संबंधित कागजातों के संलग्न कर महाविद्यालय में सत्यापित कराकर जमा करेंगे। तो दोस्तों आपको पता चल गया कि आपको किस वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन करना है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे J P U results dot in पर ऑनलाइन आवेदन भरेंगे और आपको डॉक्यूमेंटेशन भी पता चल गया कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंटेशन के साथ आपको वहाँ पे फॉर्म को सबमिट करना है। तो सब, सबसे पहले आपको दोस्तों करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले आप आवेदन करेंगे इस ऑफिशियली वेबसाइट पे। आप दिखा देना चाहता हूँ मैं आपको कि वो वेबसाइट कौन सी है। यहाँ आप देख सकते हैं ये है ऑफिशियली वेबसाइट जहाँ से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। ये है J P U results dot in के ऑफिशियल वेबसाइट्स। यहीं पे आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे जो कि 3 फरवरी से ये एक्टिव हो जाएगा और वहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। उसके बाद से आप एप्लीकेशन, उसके बाद से आप examination फ़ी जमा करेंगे और जमा करने के बाद से आपको क्या करना है, संलग्न करना है आपको अपना अंक पत्र, प्रवेश पत्र और पंजीयन प्रमाण पत्र के साथ सत्यापन करा के आपको कॉलेज में जमा करना है, तभी जाके आप पार्ट टू का एग्ज़ाम दे पाइएगा। तो दोस्तों ये है पूरा नोटिफिकेशन। अब यहाँ पे बताया गया है कि दोस्तों परीक्षा शुल्क स्थानीय एवं बाह्य सभी महाविद्यालयों जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा विश्वविद्यालय परीक्षा खाता संख्या जो ये एसबीआई का जो अकाउंट नंबर है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का, वहाँ आप जमा कर सकते हैं आरटीजीएस के माध्यम से। और दोस्तों यहाँ पे जो नाम होगा परीक्षा नियंत्रक जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा के नाम से कार्य किए जाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं 27 जनवरी 2020 का यह नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों बहुत ही जल्द आपको इस चैनल के ऊपर ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया को भी मिल जाएगा कि कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। 3 फरवरी 2020 से 12 फरवरी 2020 तक ये ऑनलाइन आवेदन शुरू है, तो आप ज़रूर करें। बहुत सारे लोगों को पता नहीं रहता है कि इसका ऑनलाइन आवेदन कब होगा, कब तक इसका लास्ट डेट है, तो पूरे इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।